परिंदों को मंजिल मिलेगी, यकीनन उनके पर बोलते हैं। अक्सर अक्सर खामोश रहते हैं वो लोग, जिंदगी में जिनके हुनर बोलते हैं। Welcome back to Humanities Adda247। I Anita Sharma, your history mentor. So student, आज हम इस सेशन में करने वाले हैं तो ancient history के मोस्ट uh, सब्जेक्ट, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं, तो आज हम इस पे पूरा का पूरा वो जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन आने की पूरी पूरी उम्मीद है तो वो सारा डिस्कस करेंगे हमारे इस सेशन में, ठीक है। तो फटाफट के फटाफट से आकर के जल्दी से सेशन को ज्वाइन करेंगे और सेशन को ज्वाइन करते आपको बस एक ही काम करना है कि अपने नियर डियर जो भी आपके बेस्टीज है उनके साथ में सेशन को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, बस दो काम करने हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए हम अपना ये सेशन स्टार्ट करते हैं। कौन सा? Ancient history के most important subjective questions, right. तो यहाँ पर जो आज मैं एक आ, आ, मतलब एक कमिटमेंट करके आई थी अपने आ, टीचर को, मतलब अपने सर को, कि सर आज जो है मेरे बच्चे आज रिकॉर्ड तोड़ देंगे, पिछला पूरा रिकॉर्ड तोड़ देंगे और आज बच्चे ज़्यादा होने चाहिए क्योंकि बहुत टाइम बाद मैं लाइव क्लास ले रही हूँ। तो जितने भी आपके नियर डियर है फटाफट से उनको बता दो कि मैम आज लाइव आ गई हैं, तो डिस्कस करेंगे हमारे मोस्ट important क्वेश्चंस, ठीक है। तो इस सेशन में फटाफट से जल्दी से आकर के मैम पिज्जा पिज्जा कहाँ लाएं आपके लिए, तुम इधर ले आओ अड्डा में, ठीक है। चलिए तो सेशन को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो ये रहा फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, most important question ancient history का क्वेश्चन नंबर वन। तो क्वेश्चन क्या कहता है फर्स्ट, जो कि बच्चे बहुत बार पूछा जा चुका है आपके बोर्ड एग्जाम में, तो हो सकता है इस बार भी पूछ लिया जाए। तो क्वेश्चन क्या कहता है, ठीक है। हेलो बच्चा आगमन, सभी को good evening. Anita, Shivangi, commerce आगमन ही है, अनु, रिमझिम, भव्या, स्पर्श, सभी को वेरी गुड इवनिंग, सभी को रितेश गुड इवनिंग। कर दिया शेयर, ओके बच्चा, ठीक है, थैंक यू सो मच। तो who was John Marshall? John Marshall कौन थे? How did he mark a change in the Indian archaeology? तो इंडियन आर्कियोलॉजी में उनका क्या रोल रहा है और उन्होंने इस रोल को कैसे प्ले किया है, मतलब उनका क्या कंट्रीब्यूशन रहा है, एक्चुअल में ये क्वेश्चन पूछ रहा है, ठीक है। पॉलिटिकल साइंस, अरे यार तुम्हें जो चीज करवाई जा रही है पहले आप उसको तो कर लो, जो चीज मतलब दूर की सोच रहे हो, मैडम history है तो पॉलिटिकल करा दो, जो पॉलिटिकल आती है तो मैडम history करा दो, जो करवाया जा रहा है बच्चे पहले उसको फोकस करो, उसको सुनो, उसको समझो कि क्या मैडम समझा रही हैं और हमें क्या समझना है, और यही समझ हमें अप्लाई करनी है अपने बोर्ड एग्जाम में, ठीक है। तो सभी बच्चे क्या करेंगे, क्वेश्चन को बहुत अच्छे तरीके से समझेंगे और समझकर फिर है अपनी अप्रोच, और यहाँ पर अब की बार यही होने वाला है, CBSE ने बिल्कुल डिक्लेयर कर दिया है कि बच्चों की अप्रोच यहाँ पर कैसी होनी चाहिए, वो जनरल होनी चाहिए। मतलब कि यहाँ पर बच्चे अपनी नॉलेज के बेस पर क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करेंगे, क्वेश्चन कहीं से कुछ भी आ सकता है। तो पहले जो क्वेश्चन सब्जेक्टिव क्वेश्चंस होते थे वो बच्चे क्या करते थे, बुकिश लैंग्वेज में थोड़ा सा वो करके और उसी को लिखाते थे। अब यहाँ पर CBSE ने पैटर्न चेंज कर दिया है, तो पैटर्न चेंज करने की वजह से आपको अपना अपनी जो नॉलेज है, यानी कि जो आपकी खुद की होगी, कंसेप्ट को समझा, फिर आपने अपनी नॉलेज को, अपने वर्डिंग्स को उसमें एड ऑन किया और फिर आपको उसका एक आंसर देना है। तो इस तरीके से हम अपने आंसर्स को करते हुए चलेंगे। चलिए बात करते हैं हमारे Who was the who was the John Marshall, how did he mark a change in the Indian archaeology. तो जॉन मार्शल वाज द, सबसे पहले आपको क्या करना है, इन जॉन मार्शल भाई साहब को देखिए, ये है जॉन मार्शल जी, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया था, ये John Marshall was the director general of the archaeology survey of India. Clear है? He, uh, his contribution in the Indian archaeology can be understood by the following point-, points. तो उन्होंने इंडियन आर्कियोलॉजी यानी कि इंडियन आर्कियोलॉजी के ये जो, uh, सर्वे डायरेक्टर जनरल थे, इन्होंने अपना कंट्रीब्यूशन आर्कियोलॉजी में कैसे दिया, तो इसे बताया गया। फर्स्ट पॉइंट, आपको दो ही पॉइंट लिखने हैं, ज्यादा लिखोगे तो अपना टाइम वेस्ट करोगे, इसलिए टू द पॉइंट लिखना है। जितनी वर्ड्स, वर्ड लिमिट दी जाएगी उसके हिसाब से लिखना है, थोड़े बहुत ऊपर नीचे कर सकते हो, चल जाएगा, लेकिन कोशिश करना कि आप उतना ही लिखो। उन्होंने क्या किया, ही, ही announce the discovery of the new civilization. देखो अभी तक किसी को पता नहीं था कि तीन सिविलाइजेशन, जो हमारी इजिप्ट सिविलाइजेशन थी, चाइनीज सिविलाइजेशन थी, मेसोपोटामिया सिविलाइजेशन थी, इन तीन सिविलाइजेशन के अलावा एक और भी सिविलाइजेशन है। ये बात किसने बताई? ये बात बताई थी जॉन मार्शल ने, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, सबसे इंपॉर्टेंट बात जो थी वो इस सिविलाइजेशन के बारे में थी कि दुनिया को एक नई सिविलाइजेशन, एक नई सभ्यता के बारे में बताया कि ऐसी भी कोई सभ्यता यहाँ पर रह चुकी है, इंडस वैली सिविलाइजेशन, जिसका नाम था Indus valley civilization. He help in the proper preservation and conservation of the Sanchi stupa, और साथ साथ में उन्होंने सांची स्तूपा को प्रिजर्व करने में भी काफी अपना कंट्रीब्यूशन दिया। क्लियर है? दो पॉइंट फटाफट से क्लियर है तो मुझे एक बार थम्स अप शो कर दो जल्दी जल्दी से, जल्दी जल्दी से। Indus valley civilization name given by the John Marshall. हाँ जी बच्चे, क्योंकि ये इंदस और उसकी ट्रिब्यूटरीज के पास में लोकेटेड थी ना, इसीलिए इसको इंदस वैली सिविलाइजेशन कहा जाता है। क्लियर है? ठीक है। हाँ, आगमन की बात सुन लीजिए। हाँ आगमन बताओ क्या सुनना है आपका, क्या बात सुननी है आपकी? फाउंडेशन का एग्जाम, वाह वेरी गुड, कांग्रेचुलेशन आगमन, कांग्रेचुलेशन बच्चे। बच्चे सीयूईटी की बातें बाद में करेंगे, तो हम क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्या क्वेश्चन है कि who was R E M Wheeler. बच्चे मैक्सिमम कंफ्यूज होते हैं जॉन मार्शल में, कनिंघम में और किसमें, आर ई एम व्हीलर में। तो इन तीनों आर्कियोलॉजिस्ट में बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होती है। तो फर्स्ट हमने कर लिया कि उनका जॉन मार्शल का क्या कंट्रीब्यूशन रहा है और उन्होंने किस तरह से अपना कंट्रीब्यूशन दिया इंडियन आर्कियोलॉजी में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है who was R E M Wheeler, mention any one of his contribution in, in the field of the archaeology. इन्होंने अपना कंट्रीब्यूशन आर्कियोलॉजी में कैसे दिया? अभी हमने जॉन मार्शल के बारे में पढ़ा था, अब हम आर, आर ई एम व्हीलर के बारे में पढ़ेंगे। तो पहले ये देख लीजिए कि ये थे आर ई एम व्हीलर, ठीक है, ये कौन थे? R E M Wheeler. तो R E M Wheeler was the director general of the archaeologic survey of India. ये भी डायरेक्टर जनरल थे आर्कियोलॉजी डायरेक्टर जनरल थे, एएसआई थे इंडिया के, ठीक है। So he was the first person who recognise it was necessary to follow the stratigraphy of the mound mound rather than the dig mechanically along uniform horizontally. अब इन्होंने क्या कंट्रीब्यूशन दिया, इन्होंने ये दिया कि जब हमें चीज़ों को प्रैक्टिकली हम चीज़ों को एग्जामाइन करते हैं तो उसमें ज़्यादा एक, एक, अ, ऑथेंटिसिटी ज़्यादा रहती है। तो इन्होंने जैसे ही माउंट को रिसर्च किया तो उससे उनकी जैसे वो होती है ना कि सी फोर्टीन होती है, आपने एक वो सुना होगा, एक प्रोसेस सुना होगा कार्बन डेटिंग 14। इससे क्या होता है, इससे किसी भी ऑब्जेक्ट की एज का पता लगाया जाता है। तो इन्होंने क्या किया, he was the first person, ये वो ऐसे पहले पर्सन थे who recognise it was necessary to follow, क्या नेसेसरी है, द स्ट्रेटियोग्राफी ऑफ माउंट, मतलब कि जो मुर्दों के जो भी बोन्स वगैरह स्केलेटन होता है उसकी स्टडी को जो करते हैं, ठीक है, उसको कहते हैं stratigraphy rather than the dig mechanically. अगर हम उसको मशीनों से एग्जामाइन करते हैं, उनकी एज का पता लगाते हैं या उनको कुछ करते हैं, तो ये कही सुनी बातें से ज़्यादा बेटर है कि हम खुद से चीज़ों को प्रैक्टिकली सीखें। Along the uniform horizontal which the rectified provi-, uh, previous problem faced by the archaeologists. तो इनसे पहले जो भी आर्कियोलॉजिस्ट थे उन्होंने माउंट की जब स्टडी की, माउंट की मतलब मुर्दों की या जो डेड बॉडीज होती थी उनकी जो स्टडी की, उनमें उनको काफ़ी सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ा था। साइंटिफिकली एज का पता नहीं चल रहा था, तो इन्होंने कार्बन डेटिंग से उसकी एज का पता चलाया या साइंटिफिकली उसका रीजन बताया कि ऐसा था तो क्यों था। तो ये सारी चीजें हम किसमें लिखेंगे, आर ई एम व्हीलर के बारे में लिखेंगे, ठीक है। He recognise it was the necessary to follow the, हाँ जी बच्चे यही है छवि, बिल्कुल सही है, वेल डन बच्चा, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट करते हैं, तो नेक्स्ट पर आते हैं। नेक्स्ट क्या कहता है, हु वाज कनिंघम। तो कनिंघम कौन थे, तीनों चीजें मैंने क्लियर करवा देती है, कर-, करवा दी है। तो आपको ये बताना है कि पहले हमने जॉन मार्शल किया, फिर आर ई एम व्हीलर किया, अब हम क्या करते हैं, जॉन, ये जो कौन थे, अ, कनिंघम कौन थे, mention any two account used by him locate to early settlement of the Harappan civilization. अब इनका जो, अ, अलेक्जेंडर कनिंघम थे, तो बच्चे पह-, सबसे पहले बताना है कि ये कौन थे। तो बच्चे ये first director general of archaeology survey ASI थे, पहले फर्स्ट ये एएसआई थे इंडिया के, ठीक है, आर्कियोलॉजी सर्वे ऑफ इंडिया के पहले जनरल वो थे, ये आर्कियोलॉजिस्ट थे। उसके बाद excavation in the mid nineteen century, इन्होंने एग्जावेशन क्या होता है, जो खुदाई के दौरान जो चीजों को निकालते हैं, तो इन्होंने पहली बार वो एग्जावेशन स्टार्ट करी। कनिंघम यूज टू अकाउंट, अब कनिंघम की कंफ्यूजन कहाँ पर क्रिएट होती है, क्वेश्चन ये भी आता है, बार बार पूछा जाता है कि कनिंघम की कंफ्यूजन क्या थी। तो कनिंघम की कंफ्यूजन ये थी कि जो इन्होंने हमारे इंडियन हिस्ट-, हमारे इंडियन आर्कियोलॉजिस्ट ने जो भी जैसे इनको, सील्स दी या फिर कॉइन्स दिए, कुछ भी उनको ऐसी मोहरें मिली, तो एक तो इनके पास वो वाले एविडेंस थे। एक एविडेंस था कि जो चाइनीज बुद्धिस्ट जो ट्रैवलर आए थे यहाँ पर, जब उन्होंने इंडिया को विजिट किया या इस सिविलाइजेशन को विजिट किया होगा, इस सिविलाइजेशन को नहीं मतलब उस टाइम में उसको विजिट किया होगा, तो उन्होंने अपनी बुक में लिखा कि इसके बारे में क्या-क्या चीजें उन्होंने ऑब्जर्व करी। अब एक तो उनकी बुक में जो लिखा हुआ था उसको पढ़ करके, और दूसरा इन्होंने इंडियन आर्कियोलॉजिस्ट ने जो अपना प्रूफ दिया था, तो दोनों में कंफ्यूजन हो जाती है कि किसको माना जाए, इसको माना जाए या इसको माना जाए, तो कंफ्यूजन क्रिएट हो जाती है। Cunningham use the account left by the Chinese Buddhist pilgrimage who visited subcontinent between the, तो एक चाइनीज बुद्धिस्ट वो थे, ट्रैवलर थे, वो आते हैं, कब आते हैं, फोर्थ से सेवन सेंचुरी के बीच में इंडिया को विजिट करते हैं, और उन्होंने विजिट करने के बाद इंडिया के बारे में लिखा, तो उनकी जब बुक इनको मिलती है कनिंघम को, अलेक्जेंडर कनिंघम को, और फिर जाकर पता चलता है कि इन्होंने कुछ और लिखा हुआ है और हमारे इंडियन आर्कियोलॉजिस्ट कुछ उसको और बता रहे हैं, तो कनिंघम यहाँ पर कंफ्यूज हो जाते हैं। क्लियर है? 1861 was the confused to search the Indus Valley civilization that he not successful. हाँ जी बच्चे, ठीक है। तो पहले इनको विश्वास ही नहीं हुआ कि इस तरह की कोई सिविलाइजेशन भी रही होगी, तो तीन के अलावा चौथी सिविलाइजेशन के किसी बारे में पता ही नहीं था। तो ये बात बताई किसने, बाद में बताई थी किसने, जॉन मार्शल ने। तो जॉन मार्शल की बात को पहले सभी ने जो है नेग्लेक्ट कर दिया था, उसको साइड कर दिया था कि ये तो ऐसे ही है, मतलब कुछ उसमें ऑथेंटिसिटी नहीं है। लेकिन फिर बाद में जैसे जैसे रिसर्च स्टार्ट हुई, इस पर सर्वे किया गया, इस पर रिसर्च स्टार्ट हुई, तब बाद में जाकर पता चला कि हाँ, इसी तरह की कोई सिविलाइजेशन जो थी वो इंदस रिवर और उसकी ट्रिब्यूटरीज के पास में लोकेटेड रही होगी। फिर बाद में चीज़ों को जब पता किया गया, तब यहाँ पर जो रिसर्चर्स थे, जो आर्कियोलॉजिस्ट थे, ना सिर्फ इंडिया के बल्कि अदर अदर कंट्रीज के जो आर्कियोलॉजिस्ट थे, उनका भी इंटरेस्ट जो था वो हड़प्पन सिविलाइजेशन या इंदस वैली सिविलाइजेशन की तरफ बढ़ गया था। क्लियर है? फटाफट से क्लियर है तो मुझे थम्स अप शो कर दो जल्दी से, जल्दी जल्दी से। हम्म, ठीक है, ओके। नेक्स्ट पर आते हैं। Why was Maurya Empire regarded as a major landmark in the early Indian society? Society? तो ये जो मौर्य, मौर्य साम्राज्य था, ये मौर्यन एम्पायर जो था, ये इंडियन सोसाइटी में किस तरह से एक लैंडमार्क बन जाता है? आपको पता है लैंडमार्क क्या होता है? पहचान। जैसे आप कोई चीज, जैसे आप ऑनलाइन कुछ ऑर्डर करते हो तो वहां पर एक ऑप्शन होता है कि लैंडमार्क क्या है, मतलब आपके घर के आसपास में ऐसी कौन सी फेमस जगह है, कौन सी फेमस चीज है जिसको कि दूर दूर तक लोग जानते होंगे। क्लियर है? तो वो लैंडमार्क है। तो मौर्य एम्पायर किस तरह से इंडियन history का एक मेजर लैंडमार्क बनता है, वो क्वेश्चन कहलाता है। ठीक है, Gauri Kumari ma'am class eleventh क्यों नहीं हो रही है? होगी बच्चे, होगी होगी आफ्टर अ लॉन्ग टाइम। हाँ जी बच्चे सृष्टि, हम्म, अब रेगुलर क्लास हुआ करेगी लाइव, ठीक है। अब नेक्स्ट पर आते हैं। Maurya empire was regarded a major landmark in the early Indian history because क्या हुआ था इसमें, इन्होंने ऐसा क्या किया था? Because for the first time Chandragupta Maurya founded the vast empire. क्योंकि चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य डायनेस्टी के फाउंडर थे और उन्हीं के शासनकाल में ये जो मौर्य डायनेस्टी है, मौर्य एम्पायर जो इतना बड़ा सा फैल गया। मतलब कि एम्बिशियस भी एक बहुत बड़ी चीज़ होती है बच्चे, एम्बिशियसनेस होना भी बहुत बड़ी चीज़ होती है। तो अगर जब हमें किसी चीज़ को पाने की लालसा होती है ना, हमारे अंदर एक, एक क्यूरियोसिटी होती है कि हमें ये चीज़ हमें पानी ही पानी होती है, कि ये चीज़ हमें एक्वायर करनी है, चाहे जैसे मर्जी करें, मुझे कुछ भी करना पड़े, लेकिन ये चीज़ मुझे हासिल करनी है, तो वो चीज़ होनी चाहिए। अभी आपका टारगेट क्या होना चाहिए कि मुझे अपने एग्जाम में 95% अबव स्कोर करना है। कुछ बड़ा सोचोगे तभी उसके लिए कुछ बड़ा करोगे। तो ऐसे ही, ऐसी ही एम्बिशियस थी किनकी, चंद्रगुप्त मौर्य की, और ही was the founder of the Maurya empire, ठीक है। Because for the first time Chandragupta Maurya founded the vast empire. इतना बड़ा एम्पायर किसी का नहीं था जितना चंद्रगुप्त मौर्य का था, ठीक है। To north and the west, तो नॉर्थ वेस्ट टू अफगानिस्तान, तो नॉर्थ वेस्ट से अफगानिस्तान तक ये फैला हुआ था, बलूचिस्तान तक। इसके अलावा historian think that the message of the Ashoka inscription were in the different form of the other contemporary rulers. इसके अलावा चलो ये तो थे, ये अशोक, सम्राट अशोक थे, उनके ग्रैंडफादर थे, या कह सकते हो कि चंद्रगुप्त मौर्य के ग्रैंडसन कौन थे, सम्राट अशोक, ठीक है। तो उनके नाम से भी जाना जाता है कि जो ग्रेट अशोका थे, वो ग्रेट अशोका क्यों थे, अपनी ग्रेटनेस की वजह से, क्योंकि वो लोगों के हमेशा वेलफेयर के लिए सोचते रहते थे। तो उनकी डायनेस्टी में से ही एक राजा निकला ना, एक तो वो थे फाउंडर थे जिनके, जिससे पहले कि इतना बड़ा एम्पायर किसी का हुआ ही नहीं था। फिर उसके बाद आते हैं एक बहुत ही पावरफुल रूलर आते हैं जिनका नाम ग्रेट अशोका था। उन्होंने अपने एम्पायर को और ज़्यादा एक्सटेंड किया और कलिंग की बैटल को कौन नहीं जानता, ठीक है। राजा खारवेल के साथ में उनकी कलिंग बैटल होती है और कलिंग बैटल को वो लोग विन कर जाते हैं। कौन, ग्रेट अशोका। बाद में वो गिव अप कर देते हैं अपने वेपन सारे, तो ये सब लोग जानते हैं। तो इस तरीके से ये एक मेजर लैंडमार्क बन जाता है इंडियन हिस्ट्री में, ठीक है। हाँ जी, तो चंद्रगुप्त मौर्य ने बिल्कुल सही कि अगर वन मार्कर में क्वेश्चन आता है तो 321 बीसीई में, 321 बीसी में क्या किया था, इस मौर्य एम्पायर को फाउंड किया था, ठीक है बच्चे। हाँ, 5 मेजर पॉलिटिकल सेंटर्स भी थे, लेकिन आपसे जितना पूछा जाए ना बच्चे उतना ही लिखना है, फालतू की, फालतू की चीजें नहीं लिखनी है, क्योंकि देखो आप तो लिख दोगे लेकिन अपना टाइम वेस्ट करोगे, जो चीजों से पूछी नहीं गई हम क्यों लिखें। क्लियर है? हम्म, Next question, why is sixth century BCE often regarded as a major turning point in the early Indian history? ठीक है, मेजर टर्निंग पॉइंट पूछा है। एक ऐसा मोड़ आता है सिक्स सेंचुरी में, एक ऐसा टर्निंग पॉइंट आता है जो पहले कभी नहीं आया, और इस टर्निंग पॉइंट से काफी कुछ डेवलप होता है। वो टर्निंग पॉइंट क्या था, ठीक है, वो बताना है। पॉलिटिकल साइंस की स्ट्रेटेजी वीडियो कब आएगी? जल्दी आ जाएगी। Sixth century BC is regarded, uh, is regarded as a major turning point in the early Indian history for the following reasons. किसकी वजह से? Reason number one, it is an area associated with the early state. तो ये वो एरिया था, ठीक है, सिक्स्थ सेंचुरी का ऑनवर्ड्स का ये जो टाइम पीरियड था, ये एक ऐसा टाइम पीरियड था जिसमें नए नए स्टेट्स बनते हैं, नई नई सिटीज बनती हैं, सिटीज का निर्माण होता है, स्टेट्स बनते हैं। तो जन से क्या बना? जनपद बना। उस जनपद से क्या बना? महाजनपद बना। महाजनपद आज के टाइम में किसको बोला जाता है? स्टेट्स को बोला जाता है। और जनपद किसको बोला जाता है? डिस्ट्रिक्ट को बोला जाता है आज के टाइम में। तो ऐसे ही पहले क्या होते थे? जनपद बने, यानी कि लोगों, जहां पर लोग इकट्ठे रहना स्टार्ट हुए एक ही जगह पर, तो उसको जनपद बोला गया। जनपद से वो महाजनपद में कन्वर्ट कब होते हैं? जब एक जनपद ने दूसरे जनपद को एक्वायर कर लिया, अटैक करके, तो वो महाजनपद में कन्वर्ट हो जाते हैं। खैर, ये बात ऐसे पूछी नहीं गई थी, थोड़ा सा मैंने आपको बताया है कि it is an area associated with the early states, early states, cities and growing the use of iron. सबसे बड़ा रीजन ये था इसका, use of iron. Harappa civilization के लोग आयरन से बिल्कुल भी, अ, जो है वो, अ, अनअवेयर थे, ठीक है, आयरन को बिल्कुल भी नहीं जानते थे कि आयरन जैसी भी कोई मेटल होती है। तो सबसे बड़ा इसका रीजन ये था कि इस मगध, इसमें महाजनपद में आयरन माइंस थी, और उन माइंस से जब वो आयरन्स को निकाला जाता था तो उन्हीं आयरन से वेपन्स बनाए जाते थे, टूल्स बनाए जाते थे। उन वेपन्स को एग्रीकल्चर में यूज़ किया जाता था और टूल्स को जो भी वेप, सॉरी, टूल्स को एग्रीकल्चर में, अ, यूज़ किया जाता था और वेपन्स को आर्मी में यूज़ किया जाता था। आर्मी में जैसे आप ये लगा लीजिए वो भाले बनते थे, ठीक है, अब वो कैनन हो गई, तो इस तरीके से कैनन तो खैर बाद में आएगी, जो सबसे पहले, अ, पानीपत के उसमें, अ, बैटल में यूज़ की गई थी। तो आयरन से काफ़ी सारे वेपन्स जो है नए नए तरीके के बनते हैं और इसी से ही आर्मी जो है विन कर जाती थी। उसके अलावा the development of the coinage, अब इसी टाइम पीरियड में यानी कि सिक्स सेंचुरी में ही कॉइनेज जो है इंट्रोड्यूस होते हैं। कॉइनेज का मतलब होता है सिक्कों का प्रचलन जो है वो स्टार्ट हो जाता है। इससे पहले सील्स चलती थी, पत्थर की मोहरें चलती थी, अब वो तो उसको रिप्लेस किसने किया? कॉइन्स को, ठीक है। तो सबसे पहले अगर कॉइन्स को इंट्रोड्यूस किसने किया तो आपका आंसर होना चाहिए इंडो ग्रीक ने। ये नहीं पूछा गया था कि गोल्ड कॉइन्स किसने चलाए थे, सिर्फ ये पूछा गया कि, अ, कॉइनेज सिस्टम को सबसे पहले इंट्रोड्यूस करने वाले कौन थे, तो आपका आंसर होना चाहिए इंडो ग्रीक। मैं यहाँ पर लिख देती हूँ क्या बचे, इंडो ग्रीक, ठीक है। क्या होना चाहिए? इंडो ग्रीक, ठीक है। तो सिर्फ कॉइनेज को यहाँ पर बताया गया है कि कॉइन्स को इंट्रोड्यूस करने वाले सबसे पहले कौन थे। मैम क्लास इलेवेंथ को क्यों भूल गए? बच्चा मैं भूली नहीं हूँ, क्लास इलेवेंथ को भी लेकर आऊंगी मैं, ठीक है। Good evening, happy birthday ma'am. क्यों, मेरा बर्थडे तो नहीं है आज? चलो ठीक है। नेक्स्ट होता है कि this era witness the growth of the diverse system of thought of like Buddhism and Jainism. इसी टाइम पीरियड में, किसमें बच्चे, इसी टाइम पीरियड में सिक्स्थ टू फोर्थ सेंचुरी के जो बीच का टाइम पीरियड था, इसी में ही हमारे थिंकर्स और नए नए रिलीजियस जो हैं वो इंट्रोड्यूस होते हैं, मतलब इमरजेंस होता है उनका। जैसे थिंकर्स में कौन आ जाएंगे आपके, गौतम बुद्धा आ जाएंगे, लॉर्ड महावीरा आ जाएंगे, तो थिंकर्स का इमरजेंस भी यहाँ पर स्टार्ट हो गया था। तो इस तरीके से दो से तीन पॉइंट आप दे सकते हैं, बस हो गया अपना आंसर, क्लियर है, ठीक है। हाँ, अगर गोल्ड कॉइन की बात आती है तो, तो फिर आप कर दोगे फर्स्ट गोल्ड कॉइन तो किसने किया था, कुषाण डायनेस्टी के रूलर्स ने, ठीक है, कुषाणास, ठीक है। फर्स्ट गोल्ड कॉइन को इंट्रोड्यूस करने वाले कौन थे, कुषाणास। बस ज्यादा आपको दिमाग नहीं लगाना, जितना पूछा जाए उतना ही दिमाग लगाना अपना, ठीक है। हम्म, चलिए नेक्स्ट पर मूव ऑन करते हैं। एक बार मुझे बता दो, आपको यहाँ तक सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए, सारे क्वेश्चंस क्लियर हो गए? अभी तक हमने फाइव क्वेश्चंस किए हैं, clear to all the questions have clear और नॉट? जल्दी बताओ। ओके ठीक है, चलिए। Why is James Prinsep, बच्चे बहुत important question है ये, why is James Prinsep contribution considered as a historic development in the in the Indian epigraphy? Epigraphy क्यों, कौन, क्या होता है, जो लैंग्वेज को, स्क्रिप्ट को स्टडी करने वाले होते हैं कि क्या लिखा है, उसका मीनिंग क्या है, ये एपिग्राफिस्ट होते हैं। तो जॉन, ये जो थे जेम्स प्रिंसेप थे, इन्होंने जो एक, अ, कोई भी अगर इंस्क्रिप्शन को पढ़ करके एक उसका मीनिंग बताया तो वो क्या मीनिंग था और उसका history से क्या लेना देना था, कुछ ऐसा ही है। तो why is James Prinsep contribution, तो जेम्स प्रिंसेप के कंट्रीब्यूशन को किस तरह से एक, किस तरह से कंसिडर किया जाता है कि उन्होंने इंडियन history को जानने में काफी हेल्प की। अगर ये नहीं बताते कि इस अशोका के इंस्क्रिप्शन में ब्राह्मी स्क्रिप्ट में क्या लिखा हुआ है तो हमें ग्रेट अशोक के बारे में पता नहीं चलता। तो ग्रेट अशोका ने अपने जो भी उनके मैसेजेस होते थे तो वो बड़े-बड़े इंस्क्रिप्शंस पर लिखवा देते थे। बड़ी बड़ी इंस्क्रिप्शंस क्या होते हैं, जैसे बड़ी-बड़ी शिलालेखाओं पर लिखवा देते थे, कॉपर प्लेट पर लिखवा देते, मंदिरों की दीवारों पर लिखवा देते थे, पिलर्स पर लिखवा देते थे अपने मैसेज को, ताकि आने वाली जनरेशन, मतलब युगों युगों तक जो है वो उसको पढ़ करके रीडर इस तरह से मॉरल वैल्यूज को, मॉरल एटिकेट्स को सीखे, ठीक है। तो ये था क्या हमारा जेम्स प्रिंसेप का कंट्रीब्यूशन। अब यहाँ पर देखते हैं, James Prinsep was the was an officer to mint. Mint का मतलब होता है वो सिक्कों पर जो छपाई होती है ना बच्चे, जैसे आ, किसी रूलर की आ, फोटो को प्रिंट करना होता है, मिंट करना होता है, उस पर छपाई करना होता है, उस पर कुछ लिखना होता है, तो वो उस तरह का काम किया करते थे। उसी की कंपनी में एक ईस्ट इंडिया कंपनी की वो जो थी कंपनी थी, उसमें एक ऑफिसर थे, कौन? James Prinsep. He contributed a lot of Indian epigraphy by the deciphering. उन्होंने इंडियन एपिग्राफी को जो इंस्क्रिप्शन पर लिखा होता था उसको स्टडी करने का क्रेडिट किनको जाता है? जेम्स प्रिंसेप को जाता है, खास करके अशोका के इंस्क्रिप्शन को जो कि ब्राह्मी स्क्रिप्ट में लिखा हुआ था। देर आर टू स्क्रिप्ट जिसने कि उसको उनको डिसाइफर किया गया, तो किसने किया था? जेम्स प्रिंसेप ने। कब किया था? फटाफट से मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताओ कब किया था? 1938 में, ठीक है। कब किया था? आपने कहा था कि मेजर डेट्स का एक सेशन लेंगे, ले आएंगे बच्चे। अभी तो आपको मास्टर प्लान दिया है ना, उसके अकॉर्डिंग आपको क्या करना है, तो बीच में मैं एक जेनरिक ले आऊंगी सारी इंपॉर्टेंट डेट्स का। तो जो सेशन ले रही हूँ या मैं जो आपको समझा रही हूँ, पहले बच्चे उसको फोकस करो, ये सारी बात की चीज़ें हैं, मैं, मैं करवा दूंगी। मुझे सारा सब कुछ ध्यान है कि आपको आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्या आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है और आपको ये इंपॉर्टेंट सेशंस जो है वो ज्वाइन करके आप क्या कुछ गेन कर सकते हैं, ठीक है। क्लियर? ऑल द चैप्टर्स का important question है history का। हाँ, ये अभी सिर्फ ancient history का है, ऊपर लिखा हुआ है ना, ancient history में से बुक वन में से जितने भी important question हैं सब्जेक्टिव वो बताए गए हैं इसमें, ठीक है, 1838 में। अच्छा ये देखो फ्लो फ्लो में, ठीक है। कब किया गया था? कब किया गया था? हाँ गुड, 1838, 1830, क्या बात है, क्या बात है, तुम तो बहुत अच्छी अच्छी history पढ़ते हो। हम्म, हेलो आलोक, 1838, 1838, ठीक है। हम्म, तो ईस्ट इंडिया कंपनी में एक ऑफिसर थे जो मिंटिंग का काम किया करते थे और उन्होंने ही contributed a lot of he contributed a lot of epigraphy deciphering the two script that is Brahmi and Kharosthi in the earliest inscriptions and coin. तो कॉइन्स के ऊपर अशोक ने जो भी कुछ लिखवाया, उसके ऊपर जो भी कुछ मिंट किया, तो उसको डिसाइफर करने का काम, उसको पहचानने का काम भी जेम्स प्रिंसेप ने किया, इंस्क्रिप्शन को स्टडी करने का काम भी जेम्स प्रिंसेप ने किया। तो वो दोनों ही जो इन्होंने एक बहुत बड़ा काम किया था इसको डिसाइफर करने का, तो कब किया था? 1838 में। इससे ये पता चला कि अशोक ने क्या उसमें लिखवाया है और उसका मीनिंग क्या होता है। तो अगर ये नहीं पता चलता तो हम आज अपने ग्रेट अशोका के बारे में इतना नहीं जानते, ठीक है।
हम्म, क्लियर। चलो अब आगे चलते हैं। ये कौन थे? जेम्स प्रिंसेप, ध्यान से देख लो। चलिए नेक्स्ट पर बढ़ते हैं। तो identify any two occupation to be performed by the Kshatriya as per varna order. क्या कहता है? Two occupation to be performed by to be perform by Kshatriyas. तो क्षत्रियों के जो क्षत्रिय फैमिली से बिलोंग करते हैं तो उसके कोई भी दो काम बताने, बता दोगे इजीली? कौन कौन से? देखो एक तो ये बताना है कि फोर वर्णास कौन कौन से थे, खैर ये तो पूछा नहीं गया, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, तो चार वर्णों में कैटेगराइज था ये, ठीक है। तो आपको क्षत्रियों का काम बताना है, एक तो बताना है कि वो लोग वॉरफेयर में एंगेज रहते थे, ठीक है, युद्धों में बिजी रहते थे, उनका काम था अपनी प्रजा को, अपने लोगों को प्रोटेक्ट करना, दुश्मनों से किसी तरह की आ, कोई भी प्रॉब्लम को फेस कर रहे तो उनसे उनको सिक्योर करना होता था, प्रोटेक्ट करना होता था। Kshatriya were to engage warfare and protect the people, that is they were soldiers, ठीक है। तो अपने सोल्जर्स को प्रोटेक्ट करना होता था। According to the shastras only Kshatriya could be king. तो शास्त्र के अकॉर्डिंग जो है वो खाली जो क्षत्रिय होंगे वही राजा बन सकता है, इसके अलावा अगर कोई ब्राह्मण है, कोई वैश्य है, कोई शूद्र है, वो राजा नहीं बन सकते, सिर्फ और सिर्फ क्षत्रिय लोग ही राजा बनेंगे। क्लियर? हम्म, स्टडी टू वेदास, तो ये तो ब्राह्मणों का काम था ना बच्चे। चलिए नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं। Identify the two stratigraphies, identify the two strategies and, uh, evolved by the Brahmanas to enforce the norm of the Varnas order to order to 600 BC to 600। अब इनके बीच में 600 BCE और 600 CE के बीच का जो टाइम पीरियड है, इसमें ब्राह्मणों ने किस तरह का अपना एक सिस्टम बनाया हुआ था उसको डिस्क्राइब करना है, ठीक है। बच्चे मैं क्लास इलेवेंथ को नहीं भूली हूँ, क्लास इलेवेंथ के लिए भी और बहुत कुछ करवा दिया है, तो जिसको जो भी प्रॉब्लम हो रही है तो वो जाकर के हर तरह का सेशन मैंने क्लास इलेवेंथ के लिए बना दिया है। तो अभी बोर्ड एग्जाम ट्वेल्थ का है, ठीक है, तो अभी फोकस उन पर रहेगा। ऐसा नहीं है कि क्लास इलेवेंथ को मैं बिल्कुल ही टच नहीं करूंगी या बिल्कुल उनको पढ़ाऊंगी नहीं, तो उनके लिए भी बहुत कुछ है, ठीक है। अभी जो आपको रिसेंटली चाहिए या अभी जिसके एग्जाम हो रहे हैं तो वो जाकर के हर तरह के वीडियो सेशंस मैंने दे दिए हैं क्लास इलेवेंथ में, जाकर आप देख लीजिए। नेक्स्ट कहता है कि the Brahmanas the Brahmanas evolve the two और the three strategies for for enforcing the norms. अब ब्राह्मणों ने जो स्ट्रेटजी बनाई थी सोसाइटी में कि इस तरह का सिस्टम होना चाहिए, तो उसको फॉलो करना होता था, ठीक है। Enforcing the norms varna order which are follows, तो the varna order was of the divine origin. वो ऐसा मानते थे कि ये जो वर्ण सिस्टम जो डिवाइड हुआ है ये भगवान की तरफ से उनके पास एक मैसेज आया था, उसके अकॉर्डिंग भगवान ने कहा था उनको कि तुम लोग है इस तरीके से चार उसको कैटेगरी में डिवाइड कर दो, इनका काम ये होना चाहिए, इनका ये होना चाहिए, इनका ये होना चाहिए, इनका ये होना चाहिए।
ऐसा वो मानते थे, ठीक है। नेक्स्ट कहता है they advised king ensure that these norms were followed within their kingdom. और वो ऐसा राजा को इंश्योर करते थे कि देखो तुम्हें भी बात माननी है अकॉर्डिंग टू शास्त्रा, तुम्हें भी ये काम करने होंगे और अपने प्रजा से भी इनको मनवाना होगा, और जो इसको नहीं मानेगा उसके लिए तुम स्ट्रिक्ट लॉ जो है वो इन्फोर्स कर दो, ताकि लोग इनके रूल्स, जो भी इनके नियम्स होते थे, जो भी इनके नॉर्म्स होते थे, इनको स्ट्रिक्टली फॉलो करें। और इनके फॉलो करते ही क्या होगा, सोसाइटी के अंदर बिल्कुल पीसनेस आ जाएगी, शांति रहेगी, कॉन्फ्लिक्ट कम होंगे या ना के बराबर ही होंगे। तो इस तरीके से राजा को बोला गया था, किंग को बोला गया था कि they advise king to ensure that these norms were followed with the within their kingdom, कि तुम्हें अपने राज्य में इनको फॉलो करना ही पड़ेगा, करवाना ही पड़ेगा। ये थे पंडित जी। तो पंडित जी क्या कर रहे थे, पंडित जी अपनी बुक लिख रहे थे, बुक में सारे नॉर्म्स एंड नियम्स लिखे गए थे, सोसाइटी के लिए भी, राजा के लिए भी, सभी के लिए। क्लियर है? हम्म, हाँ, they wrote the Brahma Sutra and Brahma Shastra, ठीक है। हाँ, तो उन्होंने सारे जितने भी धर्म कर्म के काम होते थे कि धर्म के अकॉर्डिंग राजा को ये करना चाहिए, राजा का ये धर्म होना चाहिए, प्रजा का ये धर्म होना चाहिए, तो ऐसे ऐसे करके ना बहुत सारी नियम जो थे वो लिखे हुए थे, ठीक है। नेक्स्ट कहता है state whether gender difference were really important, were really important in the early societies from the 600 BC to 600 CE. तो state whether the gender differences were really important, तो रियली इंपॉर्टेंट मतलब कि जो जेंडर बायस किया जाता था, मतलब मैन वुमेन मेल फीमेल के अंदर जो भी डिफरेंसेस क्रिएट होते थे, तो इसका क्या इंपॉर्टेंस थी या क्या रोल रहा था सोसाइटी में, इस तरह से उनको लिखना है, डिफाइन करना है। Yes it is seen the early society, हाँ ये बिल्कुल सही बात है, आज के टाइम में तो ये हम मानते हैं ना कि मैन और वुमेन सब बराबर हैं, अगर वो किसी फील्ड में एक, मतलब एक ही ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं तो दोनों इक्वल हैं, यहाँ पर वुमेन जो है मैन से आगे निकल रही है, कुछ आज का आज का सिनारियो, आज की सिचुएशन ऐसी है। लेकिन हाँ पहले ऐसा माना जाता था कि इट इज सीन दैट, तो क्या देखा गया कि it is seen the early society that the gender differences were important, बहुत डिफरेंस होता था। अगर बेटा अगर, अ, फैमिली में पैदा हुआ है तो, तो खुशियां मनाई जाती थी, अगर बेटी पैदा हुई है तो एकदम ऐसा सन्नाटा सा छा जाता था। लोग बड़े बड़े, अगर मैं राजा की बात कहूँ तो राजा लोग हवन यज्ञ वगैरह कराते थे तो हमेशा उसमें पुत्र की कामना करते थे। उनकी प्रेयर में भी एक तरह की ये विश होती थी कि हे भगवान बस हमें हमारे घर में कोई पुत्र आ जाए ताकि वो हमारे अंश, वंश को आगे बढ़ा सके। यही होता था, इसीलिए तो वो यज्ञ वगैरह करवाते थे सोसाइटी में। और आज भी कहीं ना कहीं जो टिपिकल एरिया होता है, जो गाँव वगैरह होता है, उसमें आज भी कहीं ना कहीं ये चीज़ देखने को मिलती है, है ना। तो society was generally the patrilineal but matrilineal family was also present. अगर सोसाइटी में पैट्रिलिनी सिस्टम को फॉलो किया जाता था, पहली बात तो ये कि पैट्रिलिनी होता क्या है।
अगर जो ऑक्यूपेशन, चाहे वो राजा है, चाहे वो ब्राह्मण है, चाहे वो कुछ भी है, जो ऑक्यूपेशन, जो काम फादर करते थे उसके बाद उसका बेटा करेगा। That means कि अगर राजा है तो उसके मरने के बाद, उसकी डेथ के बाद उसका बेटा राजा होगा, फिर उसकी डेथ के बाद उसका बेटा राजा होगा, तो ये डायनेस्टिक चलता आ रहा था। एक तो ये बात हो गई। दूसरा, अगर ब्राह्मण का बेटा है तो वो बड़ा होकर कर के वो ब्राह्मणगिरी का काम ही करेगा, मतलब श्लो, ये जो वेद पुराणों का पढ़ने का, पढ़ाने का ये जो काम होता है वो ब्राह्मण करेगा। वैश्या जो काम करता है उनका वो काम खुद होगा। कहने का मतलब ऑक्यूपेशन के बेस पर ही इसको कैटेगराइज किया गया था। Son were consider the important for the continuity, the continuity. अब देखो, मैंने अभी बताया था ना कि पुत्र की प्राप्ति की कामना की जाती थी ताकि वो अपनी फैमिली को, उनकी फैमिली को, उनके वंश को आगे बढ़ा सके। But women could not claim, लेकिन ऐसा भी था कि वुमेन जो होती थी, लड़की होती थी, वो अपने फादर की प्रॉपर्टी को क्लेम नहीं कर सकती थी। आज तो कर सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट ने भी उसको ग्रीन सिग्नल दे दिया है कि जितना आ, एक पार्ट जो है, एक रेशो जो है बेटे का होगा उतना ही बेटी का भी होगा, बराबर की हकदार होगी बेटी भी, ठीक है। लेकिन पहले ऐसा नहीं था, तो वो क्लेम नहीं कर सकती थी। ऐसा माना जाता था कि बेटी तो पराया धन होती है, शादी के बाद वो दूसरे घर में चली जाएगी, तो उसको फादर की प्रॉपर्टी से क्या लेना देना है ना। Women were also warned to the hoard the family property without husband permission. Women को अपनी प्रॉपर्टी को बिना हस्बैंड की परमिशन से वो कुछ नहीं कर सकती थी। तो in other word gender differences, मतलब कह सकते हैं दूसरे शब्दों में कि बहुत ज़्यादा जेंडर डिफरेंसेस थे मेल और फीमेल में। क्लियर हो गया? इजी क्वेश्चन था, फटाफट से मुझे थम्स अप शो करो जल्दी जल्दी से। हाँ ठीक है, जल्दी जल्दी बताओ मुझे, कंसेप्ट क्लियर हुआ? जल्दी से बताओ, how the जोश, फटाफट से बताओ जल्दी जल्दी से, जल्दी जल्दी से बताओ फटाफट। टॉपर, गुड, वेरी गुड। तो अभी कुछ कॉन्फिडेंस तुम्हारा बिल्ड हुआ? इतने दिनों से तुम क्लास ले रहे थे, तैयारी कर रहे थे, तो अभी कुछ कॉन्फिडेंस बिल्ड बिल्ड हुआ आपका कि नहीं, बढ़ा कि नहीं? वेल डन, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। हाय, ओके। हाँ तो मैम रिसोर्सेज आर इम्पोर्टेंट, बिल्कुल रिसोर्सेज नहीं होते तो फिर हम जान ही नहीं पाते ना, बट बढ़ गया है लिटरली। ओके ठीक है, <clears throat> चलिए आगे करते हैं।
Why are Buddhist stupa said to be story in stone? अच्छा, ये जो बुद्धिस्ट स्तूपास होते थे इनको पत्थरों की कहानियां क्यों कहा जाता है? है ना क्वेश्चन अजीब सा और इंटरेस्टिंग भी है। आपने कभी सुना होगा अजंता अलोरा की केव सुनी होगी, गुफाएं सुनी होगी, उसमें ना पूरा का पूरा गौतम बुद्ध के बचपन से लेकर और उनकी डेथ तक का पूरा का पूरा उसको दीवारों के ऊपर पिक्चराइजेशन किया हुआ है। पूरा एक एक इवेंट को उन्होंने डिस्क्राइब किया हुआ है अपनी आर्ट्स के थ्रू, वो भी दीवारों पर। समझ सकते हो? तो इसी को लेकर के यहाँ पर बताया गया है कि ऐसा क्यों कहा गया। ठीक है, तो क्यों कहा गया देखो जरा, ये देखो, जैसे बुद्ध की यहाँ पे प्रतिमा बनी है, मूर्ति बनी है, तो ये क्या कंसीडर कर, करता है कि बुद्ध जो है उस टाइम में मेडिटेशन कर रहे थे। ऐसे बहुत सारे ऐसे उनको मूर्तियों के रूप में दिखाया गया है, कुछ एक्टिविटीज करते हुए, जब वो घर से निकलते हैं उनको ज्ञान की प्राप्ति होती है, जब वो पैदा हुए थे, हर, हर इवेंट को उन्होंने एक पिक्चर के फॉर्म में डिस्क्राइब किया हुआ है। ठीक है, आर्ट की फॉर्म में। ईच बुद्धिस्ट स्तूपा, सबसे पहले तो आप मुझे ये बताइए स्तूपा क्या होता है, पता है स्तूपा क्या होता है? स्तूपा होता है बच्चे, जब गौतम बुद्ध की डेथ हो गई थी तो उनके बॉडी रेलिक्स जो होते हैं ना, मतलब कि, जब उनको उनका दाह संस्कार किया गया तो बॉडी रेलिक्स जो बच जाते हैं, फॉर एग्जांपल बोन्स बच जाती हैं, टीथ बच जाते हैं, नेल्स बच जाते हैं और एशेस बच जाती है, तो उनको सबको इकट्ठा किया गया और सबको लेकर के इंडिया के आठ भागों में उसको रख दिया गया। जहां जहां पर गौतम बुद्ध के बॉडी रेलिक्स रखे गए वहां पर स्तूप बनवा दिए गए, वहां पर उनका एक वर्शिप प्लेस बना दिया गया जिसको स्तूपा कहा जाता है। समझ में आ गया? ठीक है, उसके बाद हम क्या करेंगे, the sculpture in the stupas depicted different story which were taken from the different text at that time. अब हमें जो, जो हमें बुद्धिस्ट टेक्स्ट, टेक्स्ट मिले हैं उस टाइम में उसमें क्या लिखा हुआ था, तो उनसे आइडिया लेकर के और उनको एक पिक्चर के फॉर्म में दिखाया गया है। ठीक है, तो अलग-अलग जगहों से जब आइडिया मिलते हैं तो एक अलग ही, मतलब अलग से, जैसे कई बच्चे क्या करते हैं, खुद को भी आता है और उसने सामने वाले से पूछ लिया बता तुमने इसका आंसर क्या है, तो वो अपने तरीके से बताएगा, फिर किसी और से पूछा वो अपने तरीके से, फिर जिस बच्चे ने पूछा है वो क्या करेगा, अपनी नॉलेज उसमें मिलाएगा, अपनी वर्डिंग्स उसमें मिलाएगा, उसका आंसर जो है एज कंपेरेटिव टू उसके और उसके ज़्यादा अच्छा हो जाएगा ना। सेम ऐसे ही किया गया था कि जब बुद्धिस्ट टेक्स्ट के जगह जगह से हमें एविडेंस मिले तो उनको सबको कंपाइल करके और एक जो एक थॉट प्रोसेस बनता है उसी के बेस पर उसको एक आर्ट की फॉर्म में दिखाया जाता है। ठीक है, हाँ बिल्कुल सही कहा द स्पेसी, द स्पेसी मैन ने। There is have been discovery that show the skeleton of the Buddha's monk inside his stone figure. हाँ ठीक है, ऐसा माना जाता है कि स्टोन फिगर में जो पत्थर की मूर्तियां बनी हैं उसके अंदर ही उनको, मतलब उनके कुछ बॉडी रैलिक्स जो हैं वो देखे गए थे। ठीक है, हाँ ठीक है, तो बॉडी रेलिक्स का मतलब होता है जो भी वो चीज़ें यूज़ करते थे और जो भी उनके शरीर से रिलेटेड था वो सारे बॉडी रिलैक्स में, रेलिक्स में आ जाएंगे। और इनको जहाँ जहाँ पर रखा गया उसको वहीं पर वर्शिप प्लेस बना दिया गया जिसको स्तूपा कहा जाता है। अब इन्हीं की स्टोरी जो है वो, इन्हीं की पूरी की पूरी स्टोरी जो है वो ऐसी बुक्स में मिलती है जिसको कहा जाता है वसंत तारा जातका। Often historian try to understand the meaning of the sculpture by comparing with the textual evidence. तो हमें इस तरह की मूर्तियां जो मिली हैं कहीं कहीं पर उनको मेडिटेशन के फॉर्म में दिखाया गया, मतलब एम्प्टी सीट, कहीं पर लोटस दिखाया गया, बोधि ट्री दिखाया गया। तो बोधि ट्री जहां पर उनको दिखाई दिया और जो बोधि ट्री के बारे में जो भी उसमें टेक्स्ट बुक में लिखा गया है उसको मैच किया गया, मैच करके और फिर उसको बोधि ट्री के नीचे उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई, तो उसको पिक्चराइजेशन किया गया, उसका, उसको उस फॉर्म में दिखाया गया। इसीलिए उनको क्या कहा गया है, story in the stone. Clear है? हम्म, स्टोरी इन द स्टोन, ठीक है, good. How was Buddha presence shown that through the symbols? Buddha को सिंबल्स के थ्रू कैसे रिप्रेजेंट किया गया है, दो एग्जाम्पल्स बताने, कोई भी दो एग्जाम्पल बता दो, बोधि ट्री बता दो, एम्प्टी स्ट्रीट बता दो, कुछ भी बता सकते हो आप, ठीक है। हाँ, तो क्या करेंगे, example the two example to show the Buddha's presence shown the through symbol. ऐसा मतलब बुद्ध की प्रेजेंस को दो सिंबल्स के द्वारा दर्शाया गया है, वो कौन से थे? फर्स्ट एम्प्टी सीट इंडिकेटेड। अब ये जो एम्प्टी सीट है, खाली सीट जो है वो उनके मेडिटेशन प्लेस को बताती है कि गौतम बुद्ध जो है यहाँ पर मेडिटेशन किया करते थे, बिल्कुल एम्प्टी सीट है। नेक्स्ट कहता है कि the stupa represented the Mahaparinirvana of the Buddha. अब जो स्तूपा बनाया गया है, देखो जब उनकी डेथ हुई थी तो उस इवेंट को कहा जाता है महापरिनिर्वाण। क्लियर है? तो महापरिनिर्वाण जब उनकी डेथ हो जाती है तो उसको रिप्रेजेंट किया गया है किसमें, स्तूपा के रूप में, क्योंकि मैंने अभी बताया कि बॉडी रेलिक्स जहाँ रखी तो उसको वर्शिप प्लेस बना दिया गया। तो वर्शिप प्लेस कब बनाया गया? जब उनकी डेथ के बाद उनके बॉडी रेलिक्स बन गए थे। क्लियर? तो दो ही ऐसे आपको वो बताने हैं। हिंदी में भी इसका कंटेंट प्रोवाइड करा दो। ओके बच्चे, नेक्स्ट टाइम हिंदी में भी लेकर आएंगे, ठीक है। चलिए, तो ये क्या थे बच्चे, ये गौतम बुद्ध के बारे में लिखा गया है, ठीक है, कुछ इस तरीके से। नेक्स्ट मूव ऑन करते हैं। Mention the internal functioning of the Buddha sanghas. इतना इजी क्वेश्चन आपको बौद्ध जो बुद्ध की, बुद्ध ने जो संघ बनाए थे उनके नियम क्या होते थे, किस तरह की एक्टिविटीज उन संघों में होती थी, तो ये बताना है, इसको डिस्क्राइब करना है, ठीक है। चलिए अब हम क्या करते हैं, the internal function of the Buddhist sanghas was based on the tradition of ganas and sanghas. तो वो घाना और संघा के ट्रेडिशन के रूप में, उनके रिवाज के रूप में उनको रन किया जाता था। Within the sanghas there are equal status all the, all the, all of them, because क्या होता था कि जो भी उस संघ का पार्ट बनते थे, जो भी उस संघ के मेंबर बनते थे, सबसे पहली शर्त ये थी कि उनको अपना हेड शेव करवाना होता था, बाल नहीं रखने होते थे, ठीक है। Earlier the social identities on the becoming the bhikkhus और भिक्खुनीज। हेड शेव कराने के बाद उनको भिक्खुस और भिक्खुनीज बना दिया जाता था, मतलब जो डिपेंड करते थे टोटली उनकी दिनचर्या जो होती थी खाने पीने का, तो वो टोटली डिपेंड करता था उनकी भिक्षा पर। उनको एक बोल दे दिया जाता था, उस बोल में जितना आएगा सुबह से शाम तक वो भिक्षा मांग के जितना वो लेकर आएंगे, जब बॉल भर जाता था तो वो दोबारा नहीं जाएंगे, उनका बॉल खाली हो गया, एक बार खा लिया उन्होंने कि अब खाली हो गया तो दोबारा उसको भिक्षा मांगने के लिए जाते हैं, नहीं, उनको एक बोल जितना दिया जाता था सुबह से, से शाम तक जितनी भी उसमें भिक्षा आती थी उतना ही सफिशिएंट होता था। जितने भी लोग भिक्खु भिक्खुनी जाते थे ग्रुप के अंदर और वो भिक्षा मांगने के लिए जाते थे तो कौन से वर्ड्स बोलते थे? बुद्धम शरणम गच्छामि, धर्मम शरणम गच्छामि, कुछ ऐसे मंत्रों का चैंट करके और वो लोग भिक्षा मांगते थे। तो अब मान लीजिए किसी एक भिक्खु या भिक्खुनीज को भिक्षा कम मिली और किसी को बहुत ज़्यादा मिल गई, तो वो क्या करते थे, सारी भिक्षाओं को इकट्ठा कर लेते थे, ठीक है, और जब वो खाना खाते थे तो सबको इक्वली डिस्ट्रीब्यूट किया जाता था। दूसरा पॉइंट ये कि कभी उनको मखमल के बिस्तर नहीं मिलते थे कि सोने के लिए उनको अच्छा खासा बेड मिलता था, नहीं, वो लोग ज़मीन पर सोते थे, हेड शेव कराना होता था, ज़मीन पर सोना होता था, बिल्कुल सिंपल लाइफ उनको लीड करनी होती थी, सिंपल खाना होता था, सिंपल बिल्कुल तरीके से, ठीक है। हम्म, चलिए अब क्या करते हैं, हम आगे करते हैं, ठीक है। तो women were including the later of sangha. तो पहले जो थे कि वुमेन्स को एंट्री ही नहीं दी जाती थी संघ के अंदर, बाद में जो उनके प्यूपिल थे, उनके फेवरेट प्यूपिल थे, उनके शिष्य थे, डिसाइपल थे, ठीक है, उनके कहने पर, आनंद के कहने पर क्या किया गया, उन भिक्खुनीज को यानी कि वुमेन्स की एंट्री हो गई थी और उनकी सबसे पहली जो भिक्खुनीज बनी थी, फीमेल डिसाइपल बनी थी, उनकी खुद की फॉस्टर मदर थी। फॉस्टर मदर पता है किसको कहते हैं? मासी को कहते हैं। स्टेप मदर नहीं बोलोगे, स्टेप मदर एक अलग चीज होता है, फॉस्टर मदर एक अलग चीज होती है। फॉस्टर मदर कहते हैं मासी को। तो उनकी पहली जो फीमेल डिसाइपल बनी थी उनकी खुद की मासी ही बनी थी, जिसका नाम था Mahaprajapati Gautami. Because in the Sanghas had observed the certain rules such as the abide any duties, uh, abide, uh, by their duties such as the bowl to receive the food once a day ordinary people. जितना उनको बोल में आता था उतना ही कंसिडर करते थे। तो, uh, consensus was arrived in all the issues through the discussion. उसके बाद डिस्कशन किया जाता था कि आगे चलकर हमें लोगों को किस तरह की टीचिंग्स देनी है, क्या करना है, सब कुछ किया जाता था। मैम कुछ हम्म अब आएगा भी नहीं बच्चे, एक तो लेट ज्वाइन करते हो, आपको पता था कि सात बजे मैं लाइव आने वाली हूँ तो सात बजे अटेंड करते, अब तुम लास्ट में अटेंड करते हो जबकि सारे क्वेश्चंस खत्म हो चुके हैं, तो दोबारा से इसको रिवाइंड करके देख लीजिएगा, ठीक है, clear. All the decision were taken by the majority opinion और by a vote of the subject. तो जितने भी मेजर डिसीजन होते थे तो उसकी एक कॉमन सी ओपिनियन ली जाती थी और जो सबसे ज़्यादा जो मेजॉरिटी में गई जो बात उसको फॉलो कर लिया जाता था, उसको फाइनल डिसीजन मान लिया जाता था, ठीक है, सब समझ आ गया, ओके। ये जो भी है प्रैक्टो, क्या नाम है बच्चे तुम्हारा? ये प्रैक्टो तो कोई नाम नहीं होता यार, तुम्हारा मम्मी पापा ने इतने अच्छे अच्छे नाम रखे होंगे ना, ऐसा तो नहीं रखा प्रैक्टो, नहीं रखा होगा ना, तो जो अपना नाम है उसको क्यों छुपाना? तुम प्रैक्टो के नाम से फेमस होना चाहते हो या अपने नाम से मम्मी पापा को एक एक गर्व महसूस करवाना चाहते हो? अपना नाम लिखा करो ताकि पता चले कि ये बच्चा है, इसको ये प्रॉब्लम है। अब मैं क्या जानूं प्रैक्टो कौन है, क्या चीज़ है। चलिए ठीक है, तो ये थे हमारे आज के क्वेश्चन। और कल ठीक है जो नेक्स्ट पार्ट आएगा इसका पार्ट नंबर टू, तो उसमें हम क्या करेंगे, ancient history के और भी जो मोस्ट important question रह गए हैं हम उसको डिस्कस करेंगे पार्ट टू में ancient history से। फिर हम करेंगे मेडिवल history से subjective क्वेश्चंस करेंगे, उसको भी दो पार्ट में कवर करेंगे जो मैंने अभी आपको मास्टर प्लान बताया है उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। तो अब थोड़ी सी काम की बात कर लेते हैं कि जो बच्चे देखो अभी क्या करना है, अभी हमारा ये बैच जो अभी जिनको ये लग रहा है कि मैडम अभी तक हमने कुछ नहीं पढ़ा, कुछ भी नहीं आता, अभी तक तो हम पढ़े ही नहीं थे, कुछ बच्चों की सिचुएशन ऐसी होगी, तो उन बच्चों के लिए ये जो हमारा टॉपर्स बैच आ रहा है, ये जो हमारा टॉपर्स बैच आ रहा है जिसमें सीयूईटी प्लस board exam दोनों की तैयारी करवाई जा रही है और आपके board exam से पहले पहले इसमें पूरा सिलेबस कवर करवा दिया जाएगा, ठीक है। वो मैं भी आपको दिखाती हूँ, पूरा स्टडी प्लान दिखाती हूँ कि इसमें पूरा सिलेबस आपका board exam से पहले कवर करवा दिया जाएगा, जो आपके सीयूईटी में भी कवर हो रहा है। क्लियर? तो बच्चे ये आपके पास बस लास्ट अपॉर्चुनिटी है, इसके बाद तो फिर तुम जो है ना तुम्हारा काम जाने। हमने बहुत कोशिश की, ठीक है, अभी कुछ बच्चों को लगता है कि हमने कुछ नहीं पढ़ा है, कुछ नहीं आता हमें, कैसे हम पास होंगे, क्या होंगे, तो बस आपके पास ये लास्ट ऑप्शन है। तो जल्दी से जाओ, इसको ग्रैब कर लो और इस पर मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा आपको कूपन कोड लगा करके वाई फोर एट नाइन, इस कूपन कोड को अप्लाई करना और इस पर मैक्सिमम डिस्काउंट पाना। कूपन कोड को कैसे अप्लाई करना है वो मैं भी बताऊंगी। इसके अलावा किसी बच्चे को अगर मॉक टेस्ट से तैयारी करनी है, प्रिपरेशन करनी, किसी को सैंपल पेपर लेने हैं या किसी को ई बुक्स लेनी है, तो भी आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल सकता है कूपन कोड के थ्रू वाई फोर एट नाइन, ठीक है। इतना महंगा है तो ये महंगा नहीं है ना बच्चे, अभी मैं आपको बताती हूँ ये महंगा नहीं है, तो इसको मैक्सिमम डिस्काउंट आप कैसे पा सकते हो। तो आपको क्या करना है, आपको जाना है अड्डा की एप्लीकेशन पर, मोबाइल एप्लीकेशन पर, तो उसमें आपको क्या करना है, ये रहा आपका सीयूईटी टॉपर्स बैच। ये देखिए आपको सीयूईटी टॉपर्स बैच में जैसे आप एनरोल करोगे तो वहां पर आपको एक कूपन कोड अप्लाई करना पड़ेगा। कूपन कोड होगा आपका वाई फोर एट नाइन। जैसे आप इस Y four eight nine coupon code को अप्लाई करोगे तो यही कोर्स आपका जो फाइव ट्रिपल नाइन का था वो कोर्स कितने का रह गया है, फोर नाइन सेवन नाइन का, जिसमें आपको दो बड़े एग्जाम की तैयारी करवाई जा रही है, बोर्ड एग्जाम प्लस सीयूईटी। तो यार और कितना लोगे तुम? ट्यूशन भी लगाओगे ना, अगर मान लो तुम छोड़ दो, मत लो ये कोर्स, मत लो, मत खरीदो, अब अगर आपको महंगा लग रहा है तुम जाओ अपने ट्यूशन क्लास या तुम अपने आप से तैयारी कर सकते हो, कर सकते हो, बहुत अच्छी बात है। ट्यूशन क्लासेस भी अगर आप ट्यूशन भी लेते हो तो पर सब्जेक्ट आपको वन थाउजेंड तो मरे से मरे देना होगा, ठीक है। वन सब्जेक्ट जो है आपको थाउजेंड रुपीज़ देना है, तो ऐसे आप history, ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस तीन लगाओगे तो पर मंथ तीन हज़ार रुपये देने पड़ेंगे। इसमें कितना है पूरे आपको जो है वो नाइन मंथ की वैलिडिटी, मतलब कि आपको पूरा सिलेबस जो है वो करवाया जा रहा है। इसमें कोई घाटे का सौदा नहीं है। जिन बच्चों को लगता है कि इसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, अच्छी तैयारी कर सकते हैं, तो उनको बच्चों को ज़्यादा समझाने की ज़रूरत नहीं है। तुम खुद समझदार हो, क्या करना है आपके लिए, क्या अच्छा है क्या बुरा है आप समझ सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, till then take care, bye bye. पढ़ते रहिएगा, मुस्कुराते रहिएगा, टेंशन फ्री होकर मस्त ही लेना, ठीक है, गुड।